Well, in this video we are going to solve the exercise uh, uh, based on electromagnetic induction. We'll start with the question 6.1. तो इस सवाल में हमसे कहा गया है कि आप प्रेडिक्ट करिए the direction of induced current, जो करंट पैदा होगा उसकी डायरेक्शन हमें बतानी है in the situation described by the following figures 6.18 A से लेकर एफ तक। तो ये रहा, हम ए से शुरू करते हैं। हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 6.1। इसमें ये कहा गया है कि the magnet is moving towards the coil. Magnet जो है कॉइल की ओर आ रहा है, तो इससे होने क्या वाला है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स होगी through this coil will change and it will increase. So as the magnet will approach towards the coil, the magnetic flux across this coil will increase. तो इंड्यूस्ड ईएमएफ इसमें कुछ इस तरीके से पैदा होगी जो इंक्रीज इन मैग्नेटिक फ्लक्स को अपोज करेगी। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो एंड है वो मैग्नेट को अपनी ओर नहीं आने देगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये रिपल्सिव फोर्स जनरेट करेगा। तो रिपल्सिव फोर्स जनरेट करने के लिए क्या होगा, ये जो एंड होगा वो नॉर्थ साउथ पोल बन जाएगा। When south pole will comes toward this, तो ये एंड जो है वो साउथ पोल बन जाएगा। मीन्स इसमें करंट फ्लो कैसे करेगा, इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके और ऐसे करके। सो हम ये कह सकते हैं कि जो करंट इसमें किस डायरेक्शन में होगा, इसका जो 6.1 ए पार्ट जो है, the current will be along Q R P and back to Q, ऐसे रहेगा। अब हम चलते हैं सेकंड डायग्राम में। सेकंड डायग्राम में हम ये देखेंगे, इसमें जो इतना पार्ट तो सेम है, ये देख लीजिए, बट इस पार्ट की पोलरिटी के लिए आपको काम करना पड़ेगा। आप यहाँ देखिए, आपका जो सेम मैग्नेट है that is moving toward this coil, इसका नाम हम रख देते हैं कॉइल नंबर सी वन और इस कॉइल का नाम हम रख देते हैं कॉइल नंबर सी टू। सो जब मैग्नेट जो है वो कॉइल नंबर सी वन की ओर चलेगा तो क्या होगा, फ्लक्स वैसे ही चेंज होगी, इससे ईएमएफ पैदा होगी, but polarity of the current या the direction of flow of current is such that it will oppose the increase in magnetic flux. तो ये इंक्रीज इन मैग्नेटिक फ्लक्स को अपोज करेगी। तो ये कैसे संभव है, जब आपका जो मैग्नेट है वो इस कॉइल की ओर ना आ सके। इसके लिए क्या ज़रूरी है, इसका जो ये एंड है ये साउथ पोल बन जाना चाहिए। साउथ पोल बन जाने का क्या मतलब है, इसके बीच में करंट जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कैसे फ्लो करेगा, then it will flow from, ये देखिए ज़रा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तब फ्लो करेगा जब ये, पहले एक रफ आइडिया आपको बना के बता देते हैं। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कैसे करंट फ्लो करेगा, ऐसे करके, हम्म, ऐसे करके फ्लो करेगा, राइट। सो ये एंड यदि इस तरीके से बनेगा तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जाएगा कुछ इस तरीके से और इस तरीके से। So this is the direction कि आप यहाँ से देख लीजिए, आप ये यहाँ से ऐसे मुड़ रहा है, तो ये क्यू पी से आर जाएगा, आर से क्यू जाएगा और यहाँ से ऐसे रोटेट कर जाएगा। तो इसका बी पार्ट में जो फर्स्ट आंसर हुआ ये हुआ अलोंग पी से आर जाएगा, आर से क्यू जाएगा, क्यू से पी जाएगा। आगे दूसरे पार्ट में क्या होगा, दूसरे पार्ट में जो आपकी कॉयल है, this coil is moving away from, sorry this magnet, in this case this magnet is moving away from the coil C two. अब क्या होगा, जब आपका मैग्नेट कॉयल से परे की ओर जाएगा तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, देखिए ज़रा मैग्नेटिक फ्लक्स क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। तो इसमें करंट इस तरीके से फ्लो करेगा ताकि मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो इंक्रीज होनी चाहिए। यही लेंज़ लॉ है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो कॉयल है इसमें करंट इस तरीके से पैदा होगा कि ये इस मैग्नेट को परे की ओर नहीं जाने देगा। मतलब क्या है इसका साफ, तो ये तभी संभव है जब इस एंड के ऊपर साउथ पोल बन जाना चाहिए। मीन्स इस एंड के ऊपर करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए और इस एंड के ऊपर करंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए। इसके लिए हम एक रफ डायग्राम बना के बता देते हैं। ये देखिए, ये ऐसे हो जाएगा और इसमें करंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए, मतलब यहाँ से नीचे की ओर आना चाहिए और इस एंड से ऊपर की ओर आना चाहिए। तो आपको साफ पता चल जाएगा यहाँ से अब करंट को आप पूरा कर लीजिए, ये ऐसे आएगा और ऐसे आ, आ जाएगा। तो इसकी जो डायरेक्शन हुई वो कैसे हुई, बाई जेड एक्स। सो ये हो जाएगा along by Z X. So then we will move for the third question, third part, third part of this question 6.1। देखिए इसमें ही ये कहा गया है कि आपके पास एक बैटरी है, battery is in the circuit. इसको आप जब स्विच ऑन करेंगे तो बैटरी सर्किट में आ जाएगी। सर्किट में आने के बाद इसके बीच में कुछ करंट फ्लो करेगा और करंट की जो डायरेक्शन है वो कैसे है ज़रा यहाँ देखें हम, ये आ जाएगा ऐसे करके। अब ये वाला जो पार्ट है वो साउथ पोल है, तो इसके बीच में यदि करंट फ्लो करेगा तो यहाँ साउथ पोल है, तो इसके बीच में कैसे आ, किस तरीके से आ, बनेगा ये, आ, ताकि वो इसके ग्रोथ को अपोज कर सके। तो ये एंड जो है वो नॉर्थ पोल बन जाना चाहिए, इसका उल्टा बन जाना चाहिए। तो नॉर्थ बनने का मतलब है इसमें करंट फ्लो करेगा by Z X. So C part में आ जाएगा current will flow along by Z X. अब डी पार्ट में देखिए, डी पार्ट में क्या होगा, डी पार्ट में यहाँ है, डी पार्ट में यहाँ है, यहाँ नॉर्थ बन रहा है तो यहाँ साउथ बनेगा, तो साउथ को आप ऐसे बना लीजिए, तो ये है आपके पास जेड वाई एक्स। ये तो सिंपल साधारण दिख रहा है। So current is along, along Z by X. अब हम चलते हैं ई पार्ट की ओर। ई पार्ट में देखिए इसमें क्या कहा गया है कि टैपिंग की जस्ट रिलीज्ड, इस टैपिंग की को आप रिलीज़ कर देते हैं। टैपिंग की को रिलीज़ करने का मतलब क्या होगा, करंट डिक्रीज़ करेगा। टैपिंग की को रिलीज़ करने का मतलब है करंट डिक्रीज़ करेगा। करंट डिक्रीज़ करने का मतलब क्या है, E M F is equal to minus L D I upon D T. E M F जो है वो डिक्रीज़ करेगी, तो ई एम एफ यदि डिक्रीज़ करेगी तो लेंज़ लॉ ये कहता है कि इस पार्ट की पोलरिटी कुछ इस तरीके से डिसाइड होगी ताकि ये ई एम एफ अब इंक्रीज़ करे, क्योंकि इसको अपोज करना है। उसके लिए क्या करेगा, इसके लिए ये वाला पार्ट नॉर्थ पोल बन जाना चाहिए, ये साउथ पोल बन जाना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेज जो है वो इसके बीच में से गुजरें और फ्लक्स इसकी इंक्रीज हो जाए। As a result E M F बढ़ जानी चाहिए। देखिए तो क्या होगा इसके लिए, अब हम यहाँ चलते हैं, ये एंड जो है वो नॉर्थ पोल हो जाना चाहिए, ये साउथ पोल हो जाना चाहिए। ज़रा देखिए, ज़रा इसका हम एक रफ डायग्राम पिक्चर बना देते हैं, वो ऐसी कैसे बननी चाहिए। ये नॉर्थ बनना चाहिए, और यदि ये नॉर्थ बनना चाहिए तो इसमें करंट कैसे आना चाहिए, इसमें करंट ऐसे आना चाहिए इधर से नीचे की ओर, ये देखिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो इधर से ऊपर की ओर, तो यहाँ से आप ऐसे उतार दीजिए नीचे की ओर। ये देखिए तो इसके डायरेक्शन जो है वो एक्स आर बाई होनी चाहिए। सो ये करंट जो होगा along X R by, right, and then back to X. तो उसके बाद हम चलते हैं इसका जो एफ पार्ट है उसमें क्या होने वाला है। इसमें आपके पास कुछ इस तरीके से दिया हुआ है कि आपके पास एक कॉयल है इस तरीके की, और इस कॉयल से एक वायर जो है वो गुजर रही है, और इस वायर के बीच में से जो करंट है वो डिक्रीज कर रहा है। सो आप जानते हैं according to Fleming's right hand thumb rule, यदि करंट इस डायरेक्शन में है तो इस करंट के किनारे, इसके किनारे मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस होंगी, ऐसे करके इसके around magnetic lines of forces होंगी। ज़रा ध्यान से देखिए, यदि हम इसको सेंटर मान लें तो इसके किनारे ये जो सर्कल होगा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का होगा। तो यहाँ आप एक पॉइंट चूज़ कर लीजिए, कोई पॉइंट मान लो हम यहाँ मान लेते हैं, तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन हो जाएगी ये वाली। एरिया वेक्टर जो होगा वो परपेंडिकुलर टू the plane होगा, तो ये डायरेक्शन हो जाएगी एरिया वेक्टर की, ओके। या हम इसको कह सकते हैं ए कैप जो है it points in this direction. अब इन दोनों के बीच में यहाँ एंगल क्या होगा, 90 डिग्री। फील्ड लाइंस और इसके बीच में एंगल 90 डिग्री होगा, तो फ्लक्स क्या होगी, फ्लक्स हमेशा इसमें क्या होगी, B A cos 90 degree, means flux zero होगी।
इस केस में फ्लक्स क्या होगी, वो ज़ीरो होगी। सो, इसी में यदि करंट बढ़ता है या घटता है, वेदर करंट will increase और whether current will decrease, so there is no change in flux. क्यों? क्योंकि जो ये सर्कुलर लूप है इसके बीच में, अ, जो करंट बढ़ने और घटने के बाद देखिए कोई मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स नहीं गुजरेगी, ये सारी जो है वो इस सर्कुलर कॉइल के पैरेलल रह जाएँगी। सो हम यहाँ इसका आंसर लिख सकते हैं, no induced current will be produced, no induce, induced current will produce with decrease in current. यदि करंट डिक्रीज होगा तो कोई इंड्यूस्ड करंट जो है वो इसके बीच में पैदा नहीं होगा। By because field lines lie in the plane of the loop, because field lines lies in the plane of the loop. जो फील्ड लाइंस होंगी वो लूप के प्लेन में रह जाएँगी, तो इसलिए यहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। हमारा जो क्वेश्चन है अब है 6.2। ओके, सो नाउ ये जो क्वेश्चन रहेगा हमारे पास, इसको हम सॉल्व करने की अब कोशिश करते हैं। ये देखिए हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 6.2। ये सवाल कुछ इस तरीके का रहेगा। उसमें कहा कि यूज़ लेंस लॉ, तो सेम तरह की प्रॉब्लम है। Use Lenz law to determine the direction of induced current. जो करंट इसमें पैदा होगा प्रॉब्लम नंबर 6.2 ए में, वो उसकी डायरेक्शन क्या होगी। तो जो सिचुएशन नीचे दिखाई गई है उसका आपने एक्सप्लेनेशन देना है। यदि एक वायर है जो इरेगुलर शेप की है और उसके बाद उसको एक सर्कुलर शेप में बदल दिया जाता है, तो ये इसमें करंट किस तरीके से पैदा होगा, ज़रा देखिए। आप ये जानते हैं कि ये जो इरेगुलर शेप है इस तरीके की ए बी ऐसे ऐसे करके सी डी और वापस ए, इसकी हम ओरिजिनली फ्लक्स मानते हैं कि इसका देखिए जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्रॉस ये बताता है magnetic field points downward direction. पहले हम लिख लेते हैं, इसमें फ्लक्स होगी phi one, initial flux phi one is equal to B A cos theta. तो यहाँ आप देख लीजिए अब B and A points in the same direction, so theta इसमें हो जाएगा 0 डिग्री। तो हम लिख देते हैं इसको ये आ जाएगा बी ए ओनली। अब इसमें क्या होगा कि दूसरे केस में जब ये जो इरेगुलर शेप है, यदि ये एक सर्कल की शेप ले लेगी, फॉर एग्जांपल यदि ये सर्कल की शेप ले, ले लेगी तो इससे क्या होने वाला है, मैग्नेटिक फ्लक्स तो यही रहेगी बट इसका एरिया इंक्रीज हो जाएगा। अब एरिया इंक्रीज हो जाएगा तो लेंज़ लॉ ये कहता है कि यदि जो ईएमएफ होगी इसमें करंट इस तरीके से फ्लो करेगा जो इंक्रीज इन मैग्नेटिक फ्लक्स को अपोज करेगा। अब आप देखिए यदि एरिया इसका इंक्रीज हो गया तो इसका मैग्नेटिक फील्ड घट जाना चाहिए। तो शुरू में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो नीचे की ओर है, इसको हम बी वन मान लेते हैं। जो ये आपका अप्लाइड फील्ड है ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, क्रॉस ये बताता है। अब इस यदि मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है और यदि इस फील्ड को घटाना है आपको, यदि एरिया इंक्रीज हुआ है तो मैग्नेटिक फील्ड घटना चाहिए, तो इसके लिए क्या होना चाहिए, जो फील्ड है वो अपवर्ड डायरेक्शन में होना चाहिए। जो दूसरा फील्ड है जो बी टू, इस वायर का जब सर्कल बन जाएगा तो उसका फील्ड अपवर्ड डायरेक्शन में होना चाहिए। तो ये कैसे होगा, यदि आप राइट हैंड थंब रूल लगाते हैं तो उसमें आप ये देखते हैं कि जैसे ये सर्कल है तो इसमें जब करंट जो है वो ऐसे करके, अ, बहेगा तो इसको आप देखेंगे तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि इसके बीच में जो, अ, करंट फ्लो करेगा वो जाएगा ए से डी की ओर, डी से सी की ओर, सी से बी की ओर और बी से वापस ए की ओर। इसका हम आंसर लिख सकते हैं, ये देखिए लिखा हुआ है ऑलरेडी, ए से डी की ओर जाएगा, ए से डी की ओर, डी से सी, सी से B and then back to A. So this is the beautiful explanation of this part. आगे हम चलते हैं, हमारा जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें आप देखें, इसमें जो पहला केस है वो सेम इसी तरह की प्रॉब्लम है, हल्का सा इसमें डिफरेंस है। देखिए इसमें फाइव वन जो आएगा वो आएगा बी ए कॉस थीटा और इसमें B and A points in the same direction, तो हमें कह सकते हैं theta is equal to zero degree होगा। ओके, सो आपके पास फाइव वन आ गया जस्ट बी ए। इस केस में कहा गया है कि जो आपका सर्कुलर लूप है it is being deformed into the narrow straight wire. इसको आपने डिफॉर्म करके एक पतली वायर बना दी इस तरीके की। आपने ये बताना है कि जब आप इसकी वायर बना देंगे तो इस वायर में फिर करंट किस डायरेक्शन में इंड्यूस होगा, ये हमारा सवाल है, राइट। जरा देखिए, जब आप इस सर्कुलर पार्ट की वायर बना देंगे तो एरिया डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि किसी शेप का जो मैक्सिमम एरिया होता है वो सर्कल की फॉर्म में होता है। तो आप यहाँ देखेंगे यदि एरिया डिक्रीज कर गया तो जो आपकी फ्लक्स होगी, दूसरे केस में चलते हैं हम फाइव टू में, बी ए एरिया डिक्रीज कर गया, सर्कल से जब आ, आपने वायर बनाई तो एरिया डिक्रीज कर गया। अब ईएमएफ कुछ इस तरीके से पैदा होनी चाहिए कि इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इंक्रीज हो जाना चाहिए। मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होने का मतलब क्या है कि जो फील्ड है एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो दोनों फील्ड जो है वो सेम डायरेक्शन में होना चाहिए। तो ऑलरेडी जो आपने फील्ड लगाया हुआ है उसमें डॉट से इसको रिप्रेजेंट किया है। डॉट मीन्स जो magnetic field points in upward direction, इसको हम बी वन का नाम दे देते हैं। तो दूसरा फील्ड कैसे पैदा होना चाहिए, it should be in the upward direction. तो उसका हम आपको रफ आइडिया बता देते हैं कि ये देखिए, तो उसमें कैसा होना चाहिए, इसमें इस तरीके से करंट फ्लो करना चाहिए according to right hand thumb rule. तो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन किस डायरेक्शन में होगी, अपवर्ड डायरेक्शन में होगी। Magnetic field will then point in the upward direction, right. So ऐसे होना चाहिए। तो इसमें भी एक करंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए। तो यहाँ देख लीजिए आप, ये जाना चाहिए ए से डी प्राइम कर, डी प्राइम से सी प्राइम पर, सी प्राइम से बी प्राइम पर और फिर ए प्राइम पर आना चाहिए। तो इसकी डायरेक्शन क्या होगी, हम यहाँ लिख देते हैं, this is along, along A prime to D prime, D prime to C prime, C prime to B prime. So right, flux decrease during this process. इसमें आप देख रहे हैं कि फ्लक्स जो है वो डिक्रीज करती है। यहाँ आप देखें फ्लक्स डिक्रीज करेगी तो उसको इंक्रीज करने के लिए मैग्नेटिक फील्ड को सेम डायरेक्शन में होना होगा। तो हम ऐसा लिख सकते हैं, flux decreases during this process, right. This is all about this video. Thank you very much.